Hello students, welcome to PVR study. छात्रों, आप पढ़ रहे हैं कक्षा 10 की एनसीईआरटी मैथमेटिक्स और आपका चैप्टर चल रहा है ten point two, ten point two. Question number 4 होगा। इसके पहले के सारे क्वेश्चंस आप लोगों ने पढ़ लिए हैं, तो आज आप 4 नंबर क्वेश्चन पढ़ेंगे। ध्यान से देखिएगा और इस क्लास को पूरा एंड तक देखिएगा। क्वेश्चन आपको नीचे स्क्रीन पर दिख रहा है, कह रहा कि सिद्ध कीजिए किसी वृत्त के किसी व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएं, यानी जो टेंजेंट हैं वो क्या है, स्पर्श रेखाएं जो हैं वो पैरेलल हैं। समझ रहे हो? यानी हमें ये प्रूव करना है, मोटा मोटा देख लीजिए कि जो ये रेखा है पी क्यू और ये आर एस, ये दोनों पैरेलल हैं, एक दूसरे के समांतर हैं। हमें यही सिद्ध करना है। कब पैरेलल हैं? जब कोई एक व्यास हो, जैसे ए बी है, और उसके टच करते हुए ऐसे खींची गई दो रेखाएं हों तो वो समांतर हैं, ये प्रूव करना है। ठीक है, क्वेश्चन में बाकी चीजें नीचे लिखा है, आप उन्हें देख सकते हैं। जो दिया है मैंने उसे लिख दिया जिससे आपका टाइम वेस्ट ना हो। ए बी केंद्र ओ वाले वृत्त का व्यास है। ए बी क्या है? व्यास है, यानी डायमीटर है सेंटर ओ वाले सर्कल का। और दो स्पर्श रेखाएं यानी जो टेंजेंट हैं, टू टेंजेंट गिवन है P Q and R S. ये क्या है? टेंजेंट मीन्स स्पर्श रेखाएं, जो कि क्या करती हैं? स्पर्श बिंदु यानी कॉन्ट्रैक्ट पॉइंट क्या बोलते हैं उसे, हाँ, ए और बी पर इसे स्पर्श कर रही हैं, टच कर रही हैं। ठीक है, ये आप लिख लेंगे, इंग्लिश मीडियम वाले अपने अकॉर्डिंग लिख लेंगे। उसके बाद लिखेंगे बेटा, सबसे पहले ये था गिवन, गिवन के बाद अब लिखेंगे प्रूफ, हाँ मतलब टू प्रूव, यानी टू प्रूव मतलब ज्ञात करना है। इंग्लिश वाले लिख लेंगे टू प्रूव, ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है? P Q parallel R S, मैं पहले बता दिया हूं। अब नीचे लिखेंगे उत्पत्ति। उत्पत्ति मतलब इंग्लिश में लिखेंगे टू प्रूव, नहीं इसे केवल प्रूफ लिखेंगे, सॉरी क्या लिखेंगे? प्रूफ। टू प्रूफ ऊपर वाला होता है, ठीक है, प्रूफ। अब क्या करेंगे इसमें, प्रूफ में हम सारी एक्टिविटी जो भी इसमें करेंगे वो दिखाएंगे। ध्यान दीजिए, ओ ए दिख रहा है ना वहां पर, ओ ए लंब है पी क्यू पर, बोलो है कि नहीं? ओ ए लंब है पी क्यू पर, भाई सिंपल सा बात है, दिख ही रहा है सबको है। हम्म, लिख लीजिए O A perpendicular P Q, comma लगा के लिखिए ओ बी, ये भी परपेंडिकुलर है उधर वाली रेखा आर एस पर। इसमें कुछ कहना या कुछ बताना नहीं है, दिया है दिख रहा है। ऐसा क्यों है? इंग्लिश मीडियम वाले लिख लें, radius perpendicular to tangent at point of contract, radius Perpendicular to tangent at point of contract. इसको हिंदी मीडियम वाले कैसे लिखेंगे, ध्यान देना, हिंदी मीडियम वाले लिख लें अपने अकॉर्डिंग। ये जो मैं कहना चाहता था, त्रिज्याएं जो होती हैं वो स्पर्श बिंदु पर स्पर्श रेखा के लंबवत होती हैं। ओ ए और ओ बी क्या है, रेडियस है, इस वृत्त की त्रिज्या है, और पी क्यू क्या है, पी क्यू स्पर्श रेखा है और स्पर्श बिंदु ए है, ठीक है। तो त्रिज्याएं स्पर्श बिंदु पर स्पर्श रेखा के लंबवत होती हैं, इसे आपने लिख लिया। अब देखो बाबू, ये दोनों एंगल बराबर हैं आपस में। अगर हम बात करें ये ओ ए पी और ओ बी एस, ये दोनों बराबर हैं। क्यों बराबर हैं? क्योंकि दोनों 90 अंश का कोण बना रहे हैं। इतना करने के बाद आप इधर साइड में आ जाना, यहाँ साइड में, ठीक है, यहाँ तक करने के बाद में उधर चलना। लिखिए कोण ओ ए पी इक्वल कोण ओ बी एस, कोण ओ ए पी इक्वल कोण ओ बी एस। ऐसा क्यों है? ब्रैकेट में लिखिए both are 90 degree, both are 90 degree, दोनों 90 अंश के हैं। ये हिंदी वाले लिखेंगे, ठीक है, क्लियर। अब देखो बेटा यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है। अब यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमारी जो भी बातें थी वो लगभग प्रूफ हो चुकी हैं, थोड़ा सा बचा है। अगर ये दोनों कोण इक्वल हैं, हम्म, ओ ए पी और ओ बी एस क्या है, अगर ये बराबर हैं, आप इन्हें अगर देखो तो अंतः एकांतर कोण भी तो है ना, ये तो है ना। और अगर ऐसी स्थिति आती है तो इनसे जो जुड़ी हुई रेखाएं वो क्या है, पैरेलल होती है ना। आप लिख दीजिए एक लाइन में, लिखिए O A P and O B S, O नीचे लिख लीजिए, मैं लिख के दिखा देता हूं। अच्छा, O A P and O B S are equal and alternate interior angle, therefore P Q parallel R S. जो लिखने वाली बात थी मैंने नीचे लिख दिया, आप इसे देख लीजिए, क्वेश्चन मैं स्क्रीन से हटा देता हूँ, ठीक है। नीचे लिख दीजिए हेंस प्रूव्ड, अतः सिद्ध हुआ। तो बेटा लिख लो, मैं सामने से हट जाता हूँ, जल्दी से लिख लो, स्क्रीनशॉट ले लो जिनको करना है, ठीक है। यही इसमें प्रूव करना था, ये बहुत ही छोटा सा प्रश्न था। जल्दी से सभी साथी जितने भी नए साथी जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कहीं जाएंगे नहीं, अगला क्वेश्चन दिखाएंगे तुरंत, ठीक है। और बेल आइकन ऑन करना जिससे अगली क्लास भी मिल सके बेटा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाओ भाई। पांचवा क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। सिद्ध कीजिए कि स्पर्श बिंदु से स्पर्श रेखा पर खींचा गया लंब वृत्त के केंद्र से होकर जाता है। इसको आप लोग खुद से कर लोगे बेटा, ये होमवर्क है, बहुत आसान है, ठीक है, सभी कर लेंगे ना। छठा क्वेश्चन भी आपके लिए होमवर्क रहेगा, ये भी एकदम बहुत ही आसान है, इसके पहले जो भी प्रश्न करवाए गए हैं उन्हीं के अकॉर्डिंग है, लेकिन सता वाला मैं कराऊंगा। सातवां देखो थोड़ा सा अच्छा है। कह रहा है कि दो संकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्याएं 5 सेंटीमीटर तथा 3 सेंटीमीटर हैं। बड़े वृत्त की उस जीवा की लंबाई ज्ञात कीजिए जो छोटे वृत्त को स्पर्श करती है, ठीक है। ये हमें क्या करना है, फाइंड करने हैं, ज्ञात करने हैं। चलिए दिखाते हैं।
बीच में अभी थोड़ी सी आवाज़ नहीं आई, उसको मैं रिपीट कर देता हूँ, सुन लीजिए। पहले आप फिगर देखिए, दो सर्कल बने हैं, एक वृत्त छोटा सा बना है, एक बड़ा सा बना है, दिख रहा है ना। अब इसमें ऐसे ही कुछ कंडीशन दी गई है। कह रहा है दो संकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्याएं पाँच सेंटीमीटर तथा तीन सेंटीमीटर हैं। कहने का मतलब जो बड़ा वृत्त है उसकी त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर है और जो छोटा वृत्त है इसकी त्रिज्या तीन सेंटीमीटर है। कह रहा है बड़े वृत्त की उस जीवा की लंबाई ज्ञात कीजिए जो छोटे वृत्त को स्पर्श करती है, यानी हमें पी क्यू ज्ञात करना है। ठीक है, हम लिखेंगे सबसे पहले साल्व या हल। लिखिए, ओ ए परपेंडिकुलर है पी क्यू पर, ओ ए पी क्यू पर लंबवत है या लंब है। कैसे? ओ ए आपको दिख रहा है, इसकी क्या है, त्रिज्या है, पी क्यू क्या है, स्पर्श रेखा है छोटे वाले वृत्त पर, है ना। और त्रिज्या जो होती है स्पर्श बिंदु पर स्पर्श रेखा के लंबवत होती है। ये स्पर्श बिंदु है ए, ठीक है, इसलिए ये क्या है, परपेंडिकुलर है यानी लंबवत है। अब आगे लिखिए, त्रिभुज ओ पी ए में कोण ए बराबर नब्बे, हाँ समझ रहे हो, किसमें, ओ पी ए में, ओ पी ए, यहाँ पर जो ए है वो कितना है भैया, नब्बे डिग्री का है, नब्बे डिग्री है, दिख रहा है ना। देखो बाबू यहाँ पे एक चीज़ समझो, हमें पी क्यू निकालना है, पी क्यू अगर हमें पी ए पता हो जाए तब हम पी क्यू निकाल सकते हैं, क्योंकि पी ए पी क्यू का आधा है, दिख रहा है ना। और ये एक क्या बन रहा है, समकोण त्रिभुज बन रहा है, इसमें पाइथागोरस प्रमेय लगा करके हम पी ए निकाल सकते हैं, है ना। तो नीचे लिखिए पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय लगा दीजिए फटाफट। ओ पी का स्क्वायर यानी कर्ण का स्क्वायर इक्वल ओ ए का स्क्वायर यानी लंब का स्क्वायर और प्लस पी ए का स्क्वायर यानी आधार का स्क्वायर। इसका वैल्यू फाइव दिया है, देखो भाई ये पाँच दिया है ना, और ओ ए, ओ ए तीन दिया है, हमें पी ए या फिर ए पी निकालना है, तो ये हो जाएगा पच्चीस, ये नौ धन पी ए का होल स्क्वायर। क्वेश्चन हटा दीजिए, क्लियर दिखे। ये पच्चीस माइनस नौ बराबर पी ए का होल स्क्वायर, ये आ जाएगा सोलह इक्वल पी ए का होल स्क्वायर। ठीक है, फाइनल में क्या हो जाएगा, आप इतने बड़े हो, कक्षा दस में पहुंचे हो, आप सबको पता है कि पी ए बराबर कितना हो जाएगा, आठ, सॉरी आठ नहीं चार, सोलह का वर्गमूल कितना होगा भाई, सिंपल सी बात है, आप सबको पता है पी ए स्क्वायर है, स्क्वायर हटेगा, इधर वर्गमूल आएगा। चलो मैं पूरा बता ही देता हूँ, ये लो इतना हो जाएगा ना, तो भैया पी ए बराबर प्लस माइनस फोर आएगा, कितना आएगा, फोर, फोर सेंटीमीटर ना, लेकिन सेंटीमीटर कौन कह रहा है, फोर इकाई आएगा बस, इसमें इकाई नहीं दी गई है, सेंटीमीटर है कि मीटर है क्या है, कुछ दिया नहीं गया है। कि दिया गया था का? अच्छा दिया गया था, सेंटीमीटर दिया गया था, ठीक है। जब पी ए फोर है तो नीचे हम लिख सकते हैं, हम्म, इसलिए इसलिए P Q equal two into P A, हाँ भाई थोड़ा ढंग से कर लीजिए, बराबर टू इंटू पी ए यानी चार बराबर आठ सेंटीमीटर, बस हो गया, लिख लीजिए आप। समझ में आया ना? पी क्यू क्या है, पी ए का दो गुना है। ये क्वेश्चन आपका यहीं पर खत्म हुआ। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर फोर और सेवन इसमें मैंने बता दिया, यानी फोर से लेकर के सेवन तक के सारे क्वेश्चन इसमें हो गए, है ना। जितने भी नए साथी जुड़े हैं वो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, PVR Study channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। अगले क्वेश्चन के लिए बस थोड़ा सा इंतजार करें। और हाँ, क्लास को लाइक करना और दोस्तों में शेयर करना ना भूलना यार। हम्म, बहुत मेहनत से पढ़ाता हूँ मैं। हम्म, अगला क्वेश्चन ध्यान दीजिए, आठवां नंबर। देखिए साथियों, कह रहा है कि एक वृत्त के परिगत एक चतुर्भुज एबीसीडी खींचा गया है। फिगर 10.2 में आपकी किताब में दिया है। सिद्ध करना है कि ए बी धन सी डी को जोड़ने पर ए डी और बी सी के जोड़ने के योग के बराबर आए। इसको आप लोग ट्राई कर लेना, नहीं आएगा तो मुझे बताना, ठीक है। कमेंट करके बताना कि हाँ इसे बताना है। अगला क्वेश्चन जो मैं बताने जा रहा हूँ नाइन नंबर, उसे ध्यान से देखिए। स्क्रीन पर आपको दिख रहा है क्वेश्चन, दिख रहा है ना? कह रहा है कि आकृति 10.13 में, यानी जो फिगर आपको स्क्रीन पे दिया है उसी फिगर की ये बात कर रहा है। इसमें क्या है, एक्स वाई एक्स वाई जो ऊपर वाली लाइन है और ये X dash Y dash, O केंद्र वाले वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएँ हैं। ये एक वृत्त है सर्कल जिसका सेंटर ओ है, इस पर ये दो क्या हैं, स्पर्श रेखाएँ हैं, टेंजेंट हैं। और स्पर्श बिंदु सी पर स्पर्श रेखा ए बी एक्स वाई को ए तथा एक्स डैश वाई डैश को बी पर प्रतिच्छेद करती है। स्पर्श बिंदु यानी कॉन्ट्रैक्ट पॉइंट ना, यही तो बोलते हैं भाई, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, कॉन्ट्रैक्ट पॉइंट बोलते हैं ना स्पर्श बिंदु को, बताना। हाँ? स्पर्श बिंदु सी पर ये यानी पॉइंट जो सी है उस पर क्या हो रहा है, A B A B X Y को तथा एक्स डैश वाई डैश को बिंदु बी पर प्रतिच्छेद करती है। समझ रहे हो ना क्या कह रहा है? ये जो जो कह रहा था मैंने लिख दिया। सिद्ध कीजिए ए ओ बी नब्बे है, यानी जो ए ओ बी ये नब्बे प्रूव करना है, यानी इस पे क्या है, नब्बे है। कैसे करेंगे आइए देखते हैं। सबसे पहले ऊपर लिखेंगे कुछ चीज़ें सिंपल वाली जो भी हैं, आगे बढ़ते हैं फिर। चलिए लिखिए, इनको हम पार्ट पार्ट वाइज हल करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम एक छोटे त्रिभुज में लेंगे ए ओ पी, ये इसमें मान लो कि हम इसे वन नंबर मान लेते हैं और ए ओ सी इसको टू नंबर मान लेते हैं। हम पहले इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करेंगे, ठीक है। वन नंबर और टू नंबर कोण जहां पे लिखा गया है। चलिए लिखिए, यहाँ पर आप सोल्यूशन लिख सकते हैं, हल या सॉल्व लिखिए। त्रिभुज ए ओ पी और त्रिभुज ए ओ सी में फटाफट लिखो, A P equal A C, A P क्या है, ए सी के बराबर है, टेंजेंट फ्रॉम ए, क्यों लिख लीजिए, टेंजेंट फ्रॉम ए, कई बार बताया हूँ ये कि ऐसा क्यों बराबर होता है। हाँ, ए पी ए सी के बराबर है, ए पी ए सी के क्या है, बराबर है, ठीक है। ए से क्या है ये दोनों, भाई सिंपल सी बात है, एक निश्चित बिंदु से दोनों स्पर्श रेखाएं हैं, किसकी, उसी सेम वृत्त की, बोलो है कि नहीं, स्पर्श रेखाएं ही तो है ना एक निश्चित बिंदु से, यानी एक ही बिंदु से समान वृत्त पर खींची गई जो स्पर्श रेखाएं होती हैं वो आपस में बराबर होती हैं, बस ये हिंदी वाले समझ लें बेटा। इसमें ये तो हो गया, ओ पी ओ सी के बराबर है, ओ पी ओ सी के बराबर है, क्यों, देखो ध्यान से, ओ पी ओ सी के बराबर है, भाई सिंपल सी बात है, एक ही वृत्त की त्रिज्याएं हैं, लिख लीजिए radius of same circle, radius of same circle, एक ही वृत्त की त्रिज्याएं, हो गया, लिख लिया। अब देखो आगे, ओ ए ओ ए बराबर है, क्यों बराबर है भाई, सिंपल सी बात है, हमने इस और इस त्रिभुज को लिया है, इसमें ओ ए दोनों में कॉमन है, कॉमन है ना भैया, तो आप लिख लो ओ ए इक्वल ओ ए, क्यों, क्योंकि कॉमन है, कॉमन है, हिंदी में लिखेंगे उभयनिष्ठ है, ठीक है। और अगर ये तीन चीज़ें मिल रही हैं तो हम कह सकते हैं सो ट्रायंगल ए ओ पी, ये क्या है दोनों, आ, लिख लो पैरेलल, पैरेलल बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसे, congruent, sorry congruent triangle A O C by bracket में लिख लो एस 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 रूल, किससे, एस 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 रूल, यानी भुजा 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 नियम से ये दोनों क्या हो गए, त्रिभुज आपस में कॉन्ग्रुएंट हो गए। तो भैया हो, अगर ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हैं बाबू, तो हम कह सकते हैं angle one equal angle two, ये क्यों है, बाई सी पी सी टी से, ये आप बहुत अच्छे से जानते हो, इसे इक्वेशन नंबर फर्स्ट बना लीजिए। अगर कोई दो त्रिभुज आपस में सर्वांगसम है तो उनकी संगत भुजाएं और संगत कोण बराबर होते हैं। सी पी सी टी का मतलब होता है congruent part of, oh sorry, corresponding part of congruent triangle, ठीक है, corresponding part of congruent triangle, ये है सीपीसीटी का फुल फॉर्म। इसका एक रूल होता है जो मैंने पढ़ाया पीछे, सीपीसीटी आप पढ़ लेना नहीं जानते हो तो, ठीक है। इसी प्रकार बी ओ सी और बी ओ क्यू में देखो, नीचे लिखो, इसी प्रकार बी ओ सी और बी ओ क्यू में, यानी इसे हम मान लेते हैं तीन नंबर, इसे मान लेते हैं चार नंबर, तीन और चार नंबर त्रिभुज में, ठीक है, सेम यही कंडीशन अप्लाई करेंगे। नीचे लिख लीजिए, इसी प्रकार त्रिभुज बी ओ सी और बी ओ क्यू में, त्रिभुज बी ओ सी और त्रिभुज बी ओ क्यू में सब कुछ ऐसे ही रहेगा। इसमें भी बी सी बी क्यू के बराबर है। टेंजेंट फ्रॉम बी लिखो, B C equal B Q, क्यों लिखिए टेंजेंट फ्रॉम बी। हिंदी वाले इसे समझ लें, एक ही बिंदु से समान वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाएं बराबर होती हैं। यानी ये एक बिंदु है, निश्चित है, इस पे दो स्पर्श रेखा खींची गई हैं, एक तो क्यू बी और एक क्यू बी सी, ठीक है, एक क्यू बी और एक बी सी। एक ही बिंदु से एक ही वृत्त पर जो स्पर्श रेखाएं खींची जाती हैं वो इक्वल होती हैं, ठीक है, हो गया ना बाबू। ओ सी ओ क्यू के बराबर है, ओ सी ओ क्यू के बराबर है, लिखो ओ सी बराबर ओ क्यू। क्यों बराबर है? क्योंकि ये भी एक ही वृत्त की त्रिज्याएं हैं। लिख दो समान वृत्त की त्रिज्याएं, अरे यही ऊपर वाला लिखना है, एक ही वृत्त की त्रिज्याएं लिख दो, ठीक है, एक ही वृत्त की त्रिज्याएं या समान वृत्त की त्रिज्याएं, ये हो गया। बी क्यू, ओ सॉरी, इसमें दोनों कॉमन कौन है बाबू? ओ बी, ओ बी दोनों में कॉमन है ना, तीन और चार नंबर जो यहाँ पे ये कोण बन रहे हैं दोनों में ओ बी कॉमन है ना, लिखो O B equal O B common है, नीचे दिख रहा है, दिख रहा है ना, लिख लो O B equal O B, bracket में लिख लो कॉमन है, क्या है? कॉमन है, ठीक है, कॉमन है। अरे सुनाई तो तुम्हें पड़ ही रहा, नहीं दिख रहा है तो। O B, O for onion यानी प्याज, बी फॉर बाल, ठीक है, ये तीनों चीजें मिल गई। अब हम लिख सकते हैं कि दोनों त्रिभुज क्या हैं, कॉन्ग्रुएंट हैं। तो बेटा यहाँ पे इधर साइड में लिख लो, यहाँ पे अब लिख सकते हैं इसलिए त्रिभुज कौन कौन, बी ओ सी और B O Q, B O C ये कॉन्ग्रुएंट त्रिभुज बी ओ क्यू। क्यों ये दोनों क्यों कॉन्ग्रुएंट हुए, किस रूल से? ब्रैकेट में लिखो by S S S, S S S rule, यानी साइड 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 भुजा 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 वाले रूल से ये क्या हो गए, कॉन्ग्रुएंट हो गए। तो बेटा अगर ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हैं तो इनके भी दोनों कोण आपस में बराबर हैं। हाँ, नीचे लिखेंगे so angle three equal angle four. देखो कहानी बनती जा रही है, एंगल फोर ब्रैकेट में बाई सी पी सी टी। हाँ, ये दो नंबर इक्वेशन हो गया, क्या हो गया, दो नंबर इक्वेशन हो गया। कहानी बन रही है, बस एक इक्वेशन और जरूरत अब नहीं पड़ेगी, हो गया, कहानी हमारी खत्म हो गई। यही तो करना था हमें। नहीं अभी कहोगे कहाँ, हमें तो ए ओ बी को नब्बे प्रूव करना है। भाई सिंपल सी बात है, ए ओ बी हम नब्बे अभी तुरंत करके दिखाएंगे, इसे नोट कर लो, इतना लिख लो या स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं मिटाता हूँ। जल्दी करो, फट से करो।
हो गया, जल्दी करो इसको, मैं बताता हूँ इसके आगे क्या है। जरा एक बार ध्यान से देखो, अगर पी क्यू को आप एक सीधी रेखा मान रहे हो, पी क्यू को, तो बेटा यहाँ तक चार कोण बन रहे हैं ना, चार बन रहे हैं ना, इनको हम थोड़ा सा आगे अगर बढ़ा दें, यहाँ ध्यान दो, ये ये सीधा सीधा 180 बन रहा है कि नहीं, 180 बन रहा है ना, पी क्यू पर चारों कोणों को अगर जोड़ दिया जाए, बन रहा है ना। हाँ, इनको मिटा दो फिर मैं बताता हूँ, चलो फट से जल्दी करो, बस हो गया आंसर, लिख लीजिए, एक लाइन और बचा है, लिखिए। जैसे मैंने अभी बताया कि इन चारों कोणों को जोड़ेंगे तो 180 के बराबर है, सीधा सीधा बन रहा है ना। देखो भैया, कोण दो जो है वो कोण एक के बराबर है, इक्वेशन नंबर फर्स्ट से, तो फर्स्ट की जगह पे हम टू लिख सकते हैं और टू को टू ही रहने देंगे, ठीक है। और कोण तीन कोण चार के बराबर था, इसलिए हम तीन को तीन ही रहने देंगे, चार को तीन कर देंगे, बराबर 180 अंश। ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमें कोण दो और कोण तीन को जोड़ करके 180 दिखाना है। हाँ, ए ओ बी क्या दिखाना है, 180, सॉरी 90 दिखाना है ना, ठीक है। इनको जोड़ लेंगे तो ये टू इंटू कोण ए, सॉरी ये टू हो जाएगा, हम्म, दो बार जोड़ेगा तो ही हो जाएगा ना, और प्लस टू इंटू कोण तीन बराबर 180। इसमें दो कॉमन हो जाएगा तो कोण टू प्लस कोण थ्री इक्वल एक सौ अस्सी हो जाएगा। यहाँ से कोण टू प्लस कोण तीन निकालेंगे तो एक सौ अस्सी बटा दो, ये दो इधर जाएगा तो इधर भाग में हो जाएगा, आप सबको पता है, मालूम है ना। यानी हम कह सकते हैं angle two plus angle three equal नब्बे डिग्री हो रहा ना बाबू। अब ध्यान दो, एंगल टू और एंगल थ्री, एंगल टू और एंगल थ्री अगर ध्यान से देखो तो ए ओ बी बन रहा है ना, ए ओ बी बन रहा है ना, और हमें ए ओ बी ही तो निकालना था, यानी इसकी जगह पे हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, इसकी जगह पर हम लिख सकते हैं त्रिभुज ए ओ बी बराबर नब्बे। और हमें क्या करना था, यही तो प्रूव करना था। हम्म, नीचे लिख दो हैंस प्रूव्ड, क्या लिखोगे, हैंस प्रूव्ड, अतः सिद्ध हुआ, हिंदी वाले लिख देंगे अतः सिद्ध हुआ। इस तरह से ये क्या हो गया बेटा, प्रूव्ड हो गया बाबू, ठीक है। हम्म, कोई दिक्कत किसी को, कोई तकलीफ, कोई परेशानी नहीं, लिख लीजिए, नोट कर लीजिए, जल्दी करिए, आगे बढ़ते हैं। इस तरह से आपका ये भी क्वेश्चन हो गया नाइन नंबर भी, इसमें कुल थर्टीन क्वेश्चन है, कितने हैं, तेरह क्वेश्चन है। जल्दी करिए, नए साथी सभी चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें, ठीक है। अगले क्वेश्चन के लिए बस थोड़ा सा इंतजार। तो साथियों इस क्लास में बस इतना ही। अगर आपका कोई सवाल है, कोई सजेशन है तो आप कमेंट करके बताइएगा, ठीक है, हम उसे ज़रूर आपको बताएंगे। जय हिंद, मिलते हैं फिर अगली क्लास में।